ओम नमो शिवाय साथियों, Sanjhi bera में आप सभी का स्वागत है। ज्येष्ठ अमावस्या सोमवती अमावस्या है। इसको बर अमावस या बट सावित्री व्रत अमावस भी कहते हैं। इस दिन दान और स्नान का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। विशेषकर सुहागिन महिलाएं भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा करती हैं, सुहाग की सामग्री चढ़ाती हैं, सिंदूर चढ़ाती हैं और बट वृक्ष की परिक्रमा करती हैं, अपने पति की लंबी आयु की विनती करती हैं। शिव शक्ति के आशीर्वाद से उनका सुहाग अखंड रहता है और उनका दाम्पत्य खुशहाल रहता है। सोमवती अमावस्या के दिन यदि कुछ उपाय कर लिए जाएं तो आपका परिवार में आने वाले कष्ट से बचा जा सकता है और आपके घर में पूरे परिवार में खुशहाली आएगी। तो आइए जानते हैं वह उपाय कौन से हैं। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल पर जल देने और पूजा करने से पितर प्रसन्न होते हैं। पीपल के पेड़ में देवताओं का वास होता है, इसलिए पूजा करने से देवता भी प्रसन्न होते हैं। सोमवती अमावस्या के दिन किसी भी शिव मंदिर में जाकर पूजा अर्चना करें। शिव कृपा से ग्रह दोष शांत होते हैं और काल सर्प दोष से हमेशा के लिए मुक्ति मिलती है। अमावस्या के दिन जल में काला तिल, चावल डालकर पितरों का तर्पण करें। इससे पितर प्रसन्न होंगे, घर में खुशहाली आएगी एवं पितरों का आशीर्वाद भी मिलेगा। अमावस्या के दिन ब्राह्मणों को भोजन कराएं, कुछ भाग गाय, कुत्ता और कौए को भी दें। इससे पितर प्रसन्न होते हैं और पितृदोष समाप्त होते हैं। पितरों का आशीर्वाद मिलता है, जिससे कि आपके बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं, आपके घर में खुशहाली आती है, व्यापार बढ़ने लगता है, नौकरी के प्रमोशन होने लगते हैं, घर में सारी बाधाएं दूर होने लगती हैं। तो इस अमावस्या पर ये छोटे-छोटे उपाय जरूर करें। और ऐसे ही उपाय जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करें आपको सबसे पहले मिले। ओम नमो शिवाय।